बंद दातु छोल दड़ के साथो आपना बालु काया तेड़े हाथ दोड साब दी एवे साद दे पड़ादा पाया बंद दातु छोल दड़ के साथो आपना बालु काया जे हो जाई तेड़े मज मालका तो पचाल दिया बंदा करावे दन किड़े पाले तियाडिया बेड़े दूब दे पाड़ा लगावे दन किड़े पाले पियाडिया बेड़े दूब दे पाड़ा लगावे ओ जड़ जन दियानू दाईया काड़ के ते रास्ते पावो मंग तेह तेड़े दाड़ दे केड़ नाम साचे दिपावो ओ जड़ जन दियानू दाईया काड़ के ते रास्ते पावो मंग तेह तेड़े दाड़ दे केड़ नाम साचे दिपावो होगिया जावा अपदा किरपाल गुरू चाड़ नीलावे दान किरपाले याडिया बेडे दूबदे पाड़ लगावे दान किरपाले पियाडिया बेडे दूबदे पाड़ लगावे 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 दोटरफो बेड़ लगावे पाड़े लगावी आव morb置 ऌयर का प्रूब लगत आंवावट अज़वार not only the saints even the great sinners got liberated all those who took refuge at his feet crossed over in a moment selflessly do the deeds, love God he who uttered the name of the master crossed over the ocean of life repeat the simran of the master so that you may be liberated O Ajayb, Kirpal is with you pay a little attention O man, make your life successful Jeevan safle banale bande Jeevan safle banale Jeevan safle banale bande Jeevan safle banale Jis ko tu ne ghar semjha hai Jed like mo'oli J candles eh Jeevan safle banale bande Jeevan safle banale bande Jeevan safle banale bande Jeevan safle banale bande Jeevansee एक सराए जेह जग चला चली का मेला एक आए एक जाए साथ नहीं जाती काया तक माया के मतवाले जीवन सफल बनाले बंदे जीवन सफल बनाले दीन दुखी और दुर्बल जन की कर ले सेवा कर ले राम नाम के हीरे मोती इस जोली में भर ले दीन दुखी और दुर्बल जन की कर ले सेवा कर ले राम नाम के हीरे मोती इस जोली में भर ले कमासके जितना जीवन में उतना नाम कमाले जीवन सफल बनाले बंदे जीवन सफल बनाले संत जना की बात चोड़ दे माह अधम तक तार गए जो भी चारन शरन में आये पल में पार उतर गए संत जना की बात चोड़ दे माह अधम तक तार गए जो भी चारन शरन में आये पल में पार उतर गए करनी करनिस काम भाव से प्रभु से प्रीत लगाले जीवन सफल बनाले बंदे जीवन सफल बनाले भवसागर से पार हो जाता जिसने गुरु का नम पुकारा सिमरन गुरु का रटले बंदे हो जाए तेरा चुटकारा भवसागर से पार हो जाता जिसने गुरु का नम पुकारा सिमरन गुरु का रटले बंदे हो जाए तेरा चुटकारा गुरु किरपाल तेरे संग अजायब थोड़ा ध्यान लगा ले जीवन सखल बना ले बंदे जीवन सखल बना ले परम पिता परम आत्मा सावन कर पाल दे चरना दे विछ निम्शकार है जिना ने गृव आत्मा ते रहम किता आपना जशकरन दा मुका देता है Saludations unto the feet of Supreme Father, Almighty Lord Sound and Kirpal who have had mercy on the poor soul and have given the gift of the devotion and also have allowed the opportunity to sing their praises Thuadeg, Swamiji Maharajah, Chhetaiai Shabdharkhayandha आप प्यारना देविच सम्झाओंगे किसी संतान दे चरना विच किस तरह निम्शकार कर दे हैं क्योंकि संतान दिम्राद अंदर नूरी चरना तो हंदी है जे बार न देचर न अंदर मिलन दा स्वाली निक पैदा हुदा अबरेफ हम of Swamiji Maharaj is presented to you in this livingly he will explain to us that how do we have to salute and bow down at the feet of the Master अज़ पिशे से कम है रहा हुआ है थोड़ सको आगे कर दो Saints when they talk about the feet of the master they refer to the inner feet of the master but unless we develop the love and faith in the outer feet of the master we cannot get to the inner feet of the master ज़दोसी तुलसी सेव ने भी कहा है चेन चेन सुर्त समार लार दिर के रहो तनमंदर परमाज साज सर्थ से गहो लगन लगे लकसार तवपाया हारे संत चर्न की तूड नूर दुरसाया आप प्यार ना कहिंदे हैं कि संता देता होया तुसी से मन वार वार दोना आखांद दर मैने थे तीसरे तल देते हानु अका अगर करो हेते हो नूरी चर्न जड़े है ओ परगट होनगे चिनना दा हर संता ने जिकर कीता है जिथो तक पहुंचना शिष्टा फरज हुनदा है तुसी साथ ने केकला अगार की मला हुंचना जड़े प्रगब करका अगा ऑन रखार ने धनोने केसे हां वान को जो टो सिर्भा कि ने पे आट प्राव करके लिए प्रेग्ग मांत भी यार्स दो ए कनट तुसी अप्र आट लिए ने चांट टे अट किले हैं अनी तोट रही है तोट रही है विदी वाज जान दी विदी के तूटे जी तर ग्राव होगे है कैंट ढूँ देखना जी यह जो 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 आए अजी विदी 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 अजी अजी जी शब्द जी जी नहीं जीदा पाठ ले नहीं महिमा सत्गुरू पचन आठवा शावद बारवा संतांदी बानी पन्नाते गुरू चारन बसे अब मान मे मैं स्टेव पुरू अजी पत्तांदी अजी अजी शावद प्रह्द करें आठ ले पन्नाते अजी शावद पुरू जी जूस्टी बान अजी अजी इसरे तिल ते त्यान रख के सिम्रन कर दे हैं, ओस्वेले सा कदे शुरू पाउंदा है, कदे जानदा है, जिस्तरां आपा ट्रेन दे विच सफर कर दे हैं, आपानों इस तरह लगदा है, कि जिस्तरां द्रक्त जेड़े हैं, ये दोड़े जन्दे हैं, द्रक्त ता गड़े खड़े हैं, दोड़े नहीं, लेकन दोड़े ता ट्रेनी हैं, इससे तरह जेड़े गुरू दे नूरी चर्न हैं, ओता उसे जगा तीसरे तिल ते मजूद लेकन साड़ा त्यान कदे जन्दा है, कदे हट जन्दा है, कदे जन्दा है, कदे हट जन्दा है, बहुत सारे प्रेमी एवी शिकायत कर दे हैं, के जी असी उथो तक पहुंचता गए, पर फेर साथो चर्न शुट जन्दे हैं, कई प्रेमी कहिंदे हैं, के जी परकाशता पर वो जल्दी चले जन्दा है, उन्ना दे अंदर की है, क्योंना दा त्यान अकागर नी होया हुंदा गा, जो त्यान अकागर नी हुंदा, ए तीसरे तलते जाके ओ खडदा निगा, उन्ना चकर कदे वो अंदा है, कदे जन्दा है, लेकनो जडे नूरी चर्ण है, जदो सी स शुर चंदरमा सतार नंक के पार चले जनने है, ओ स्वेले, ओ साटे अंदर मजूद हम दे है, ओ ही शुरूप है, जेडा अजाडा, पहाडा, जंगलां दे वेचे सेवक दे साथ रेंदा है. शकताररी कह दोड़ी है, प्ल talked Alamain Dhanavam, पहस्ट है. जदा सकता है, जजे खूद सेवक प्रवद भार को स्वेड़ने हैं, इस मोड़ी थे थाम में पрипांगना शुर्द थे एंदाः फ्यूर्स म्दी थे खूद थे वे, गश्त धूर्स में च bereाखने खुए. न लेकाइन भी непार चैनल तर्थास के ऺनांते सेंट। जिर्ण जानगी करति हैं था टिर्श भी योवंग विए युव यूव श्यान करना यूमने शोझ काम्वाइन अर पिति इन आम्रम पोल मह मանश्या हर मारें तर्थान petty kitty इंदे इंदी इंदो इंद इंद्ट मॉज़ फे इंदरे रेन बॉझ पaffी इंद स्टाव ने इंदे संर मॉज य औन इंद मॉजख एज स्ट फजा रव इंद好吃 it altogether given the вполне इंद डरे इंदे इंद इंद इंदे इंदेप एंद इंद ज फिवन everywhere in the wilderness, on the mountains, in the forest, wherever the disciple may go, that inner feet of the master always goes with him. श्रजी आपश्चύ पहस्तों सब्सक्राइबれたॉबattend मिंदी जदो तीस्रे तितनि खेप्व एक्माँ गोरिण, जय के मिदूेशवये ». जदो तीस्रे तितनि ख्याल आकागर हो जन्ता है. आत्मा दे अंदर खुशी पर्गत हुंदी है, आत्मा ही अंदर शबद ए नार बात कर दी है, खुशी मसूस कर दी है When our attention gets concentrated at the eye center and going along with our master, when that inner form, the radiant form of the master gets manifested, our soul talks, very loving talks and loving things with the inner form of the master and at that time the great happiness is created within the soul because it is only the soul which is able to talk to the inner form of the master At the Teesra Dil, when we are able to talk the loving talks with our beloved master, the master has to take us upwards and once we get there and once the form of the master gets manifested within us, after that not even for a moment he goes away from us and not even for a moment our connection with him gets broken. Such a dear one, once when he reaches inside, after that he always remains with the master Kabir Sahib also says that, O Kabir, whether I am asleep or awake, I always remain at the same place We are extremely man 6 auchin, waasti, fl autres, while we are beds Affuciones, as if we can see that, O Kabir, whether I am asleep or to respond then the anger of the master and humichice But we also bandeja said, O Kabir, whether I am asleep or cannot be Diskuss elsewhere by socialально, does not be na' कर्था दाइ स्थामेजी माराजिव बड़े प्यारन चेहें के जेडा मनसन पीरन दितरा दन रात पतकां दासीगा तन देंदर कदे काम देतपष और वजी काम देत पश्या तो अंसान अपना तरमनी पिशाण दगा कामी बेशन फो जन्दा हें को लेकर भी खड़ अवसनु आदमी दिस दे निगा। आदमी दिस दे निगा। आदमी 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 दे निगा। आप दे आसे पासे अलान भी गर्म कर दंदे है, तपन ला दंदे है. अलान भी गर्म कर दंदे है, तपन लान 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 भी गर्म कर दंदे है, एक कोई केंड दी गल निगी ए रोज मर्रा दी हार एक दी जिंदगी देवेच वाके वापर दे है एना तागतान वस कर लणा कोई खाला जी दावाडा नी बड़े बड़े रिखी मुनी याने तप कीता अवयास कीता कारबार शटके जंगला पहाडा देवेच गए लेकन थाखे वी आब रियाने ना कम ने पिचाशे डिया ना करोध ने पिचाशे डिया होना दा आधा. को तरा बेवादना तोड़ा आ काषिर करके है चार कताबा मपड़ के गुणि गुण गयांने बढ़के एन अ फ्रकरत बाया प्र graphic ist एहते नंद अगयर शिदा लांगि ए कि आपने आपन तोखादे दिैसि आपने वांगा this we may be deluding ourselves we may be deceiving others dear ones even if we are able to control them a little bit using the hud karmas on the outer level when we will go within in the astral planes over there they these patients are present in their astral forms and they will bother us they will conquer us over there the durwasha muni who used to go within when he went inside over there the fairy called urvashi deceived him and even though he was able to control his lust here on this physical plane but when he went in the astral plane he was deceived by the urvashi fairy i have often said that how the physical knot or the physical residence of lust anger greed detachment and egoism is at our eye center and austere it is present in the trikuti so unless we rise above the eye center and go beyond the trikuti and reach the power bram there is no way we can save ourselves from these passions that means that means that means मेरा आगी कोणा पियार ना केंदे है कि जद उसादे अंदर ये पंजे तागता निकल जाने हां, एकए करके जाने हां, दस के जाने हां, काम दस थायां, मैं चले यां मेरा जुजारा नहीं क्योंके जद करदा मालक सोया हुया है, ये तुछीर अंदर ये वड़ी है, उन्न आ वो क्यों कर देंदर समान चड़दे है, जे करदा मालक आजावे, जाग पवे, अपनी आईती आजावे, उन्ना दी मजूद की बरदाष्ट नहीं करदागा, वो वी सारे दौड जन्दे है. Now he says that when these powers go away from our within, they go one by one and before they leave they tell us that they are leaving. The lust leaves and says that I cannot stay here anymore and in the same way the other powers, the other passions also leave us and they tell us that they are leaving. It is like when the owner of the house is sleeping, the dacoits, the thieves, they come in the house and now it is up to the thieves that what they want to take away from the home and what they want to leave there. But when the owner of the house wakes up and when he comes in his full force and when he is ready to fight with the thieves, then the thieves do not find any place in the house. They all leave the house at once and they do not leave, they do not take anything from the house. But if the owner of the house is sleeping, then it is up to the dacoits, whatever they want they can take from the house. So when the dacoits leave this home, then from the above the sound of the bell is coming and listening to that sound of the bell, the renunciation is created within the mind. He tells us what is the name of the house. किस तरह सी चेलियाँ बनाए लेने हैं, किसा रह जाके गदाएं पिछे लड़ालेप्रिदे हैं, किस तरह बाहर जाके घडियाँße फेखी लड़े फिरे हैं,eremosनश जाके रह इस सफ़ 63 roum पर आकर कर निकदिया मुनिस्य। लड़ाई चगड़े कर दे हैं. अगूअअचा सुम्टाई चाहिए है, दो कोई तव सता हैं. but the renunciation which is mentioned here is not that kind of renunciation that is the true renunciation it is not like the outer renunciation which people do leaving their homes behind Piyarayo, it is a case of the fact that the Punjab is going to go to a job and the dog is kept on the head, the clothes are kept on the head, the clothes are kept on the head and the hair is kept on the head, the hair is kept on the head, the hair is kept on the शारफ बाबा सावन सेंखिए इंदे सी बहुत सारी माया कठी होई बडवी पारी जयदात बनगी बनगी ओ बाबे दे दो चेले रखे हो अधारी होगगी दो चय डुक्ल मेरा कि दे चोडा त्या गया और चेले जंदे डिवीचे चगडा होया ओ अखे मैं दा बारस हैं, ओ अखे मैं बारस हैं, गवर्मेंट ने उन उस्ते कब जा कीता हुया है, रसीवर कीती हुई है तो प्यारे ओ तुसी देख लो किते हो गर्दे विच बोरी पाखे रखदा सिगा, चेल अनु ये ही अप देश देंदा सिगा, लेकन तुसी देख लो जे बारले बखावेदा वर आग हुंदा है, ये करदा है का आगलऑल ये का ये यте देख लिए्टन साथ connected d it, nie byम के थे। रे बेर रेनिशिए हैई हैं वह अभर फॉन करने प्कीता सिगेट के hy autograph Nodal An ये कर विर रिदो देखिट हैं possessed・विटस है, घर डिदो रिदो जोọn एक हुट्म कर देखिब हैं hypothesis या ग dresses प्रिज क्या टेखिती लंगा प्रशे bob स्थैंट पूलिखिती से पृवास एक जा मैं पूबत रिखnd ऑ ale कि उनके हो øक्रे से इनगायोर स्थैंटृ। कि अप्रूब ताइए सम्हरू इन्टेट इनकते हैं। कि अप्रडु पॉड़िया की अपना फिर्मॉड प्राव और रेए ज्राव लॉड़िशीन इनकते हूं को आपटा मैंने में प्रावीज प्रावे प्राव एस अत्ते के लिए रहे थे जला है तोने पांचे शाबदे काते हैं जागी मन हुआ सेहज बेरागी जदो साड़ी आत्मा ओशब्द नो सुन दी है मन दे अंदर सचा वराग पैदा होंदा है क्योंके मन जड़ा है ए लज़द आशिक है जना चेकरे इसनू उच्ची तो उच्ची सुची तो सुची लज़द नहीं मिल दीगी ओना चेकरे दुनिया दे खटे मिठे जड़े रसनू लगया है छड़न वास ते त्यारी नहीं हंदागा और है जो और है जड़ है जो है भी जड़े नहीं है कि जीड़ है और है कि न लगया है टू है ड़ा है He does not care for any outer or the worldly things. Dear ones, if you try to snatch away whatever pennies or whatever little things a beggar has collected, he will resist and he will not let us take his things. But if we give him dollar or something more valuable than what he has, then he will easily throw away all what he has collected. The same is the condition of our mind. Unless we give our mind the highest and the truest melody of the Shabad Naam, unless we give him that truest taste, he is not ready and he is not willing to give up the pleasures. He is not ready to give up the taste of the pleasures of this world. अब हुआ सेहज बेरागी गोर केरपा सूर ओगाना अब हुआ जागत बेगाना जद कांटे दी तुन्न सुनेया, गुरू दी किर्पा अंदरे ही होगी, क्योंकि गुरू किर्पा बाहर भी करदा है, नाम दिन्दा अंदर जान्दा रस्ता दास्ता है, एबारी किर्पा है, ससांग सुनोंदा है, सत्सांग ते विच सादिया जडिया कमिया हन ओ दस्दा है ये बार दी करपा है लेकन जाद अंदर सी कंटे दी तुन फटके अंदर जाने है तो अंदरो करपा फेर करदा है अपनी द्या करदा है When one hears the sound of the bell, then the inner grace of the master is showered over there. Outwardly also the master showers his grace upon us. He showers his grace through the satsang, he gives us the naam initiation, he talks to us and he gives us the satsang and in that way through all these outer things he showers his grace upon us but inwardly also he showers his grace when we go within and hear the sound of the bell then inwardly also we get the grace of the master. Guru Karpa की करदा है, सूर्ज अंदर अगादन दा है और ये यड़ा देस है जदो सी सूर्ज चंदरमा तक पॉंच दे हैं ये यड़ा देस है ये प्राया लगन लग जैन दा है हुना सी इस मुच्छ नवास ते तयार नी फेरे बगाना लगदा है इस तो अपने आपी साड़ा लगओ खत्म जन्दा है What grace does the Master shower upon us in the within? He makes the sun to rise and when the sun is risen within us, this world to which we are so much attached and we don't want to leave it, it seems like this world has become somebody else's world, it becomes like a foreign land to us and then very easily we become ready and we leave this world. Because once that inner sun is risen within us, outer world seems like somebody else's land. So Swamiji Maharaj says that with the Master is the limitless sun and when He makes that sun to rise, then this world seems like somebody else's. गोर केर पासूर को गाना, अब हुआ जगत बेगाना, अब हुआ जगत बेगाना, चट बैटी तारी लाई, बाहर की किरिया दूर, जा सूर्य पैदा हो जन्द है, चंद्रमा पैदा हो जन्द है, अंदर समाधी लग जन्द है, जेडी बाहर ली किर्या है, अपने आप ही पोल जन्द है। When the sun is created within, when the moon is created within, one goes into the samadhi, and then the outer deeds, the outer rites and rituals, one forgets easily. बाहर ली किर्या की हुंदी है, कि एसी पहला जो कुछ भी कर्मकांड कर दे हुने है, पहला उन्दा भी जोर हुंदा है, उस सारिया पोले जाने है, जिस तरह बुले शा ने अपने गुरु ओगे फरियाद कीती, कि मैनू आदत है, हर रोज पांज न्वाजां पढ़दा है, म हो केल लगया, देख भई, जेड़ी तु रोज किर्या कर दा है, ओ कर, क्योंकि संत महात्मा किसी ते लार नी लवंदेगे, ओ ए कहिंदे है, कि जेड़े यसी तवान जुगती दस दे है, तुसी एसनू करो, करके फेर देखू, अगर एदे विचे कोई रस होया, जब पहले किर्या कर्मकान दे विचे रस होया, फेर तुसी आप पर ये पेद कर लोंगे, होन जो तो बुले शाह ने बाहर ली किर्या दे नाल, अंदर जो शब्द नाम दी कल में दी कमाई कीती, अंदर रस आया, तो फेर किते अनैच्छा दे पास गया, ओ कहने लगया, क्यों बई, नमाज पढ़ दाया, रोजे रख दाया है, ओ अधा जी सच मैं थो अनुकी दसा, नमाज पढ़ा के तैवल वेखा, तु अंदर एना सोणा लगदा है, एना प्यारा लगदा है, मैं बयान नहीं कर सकदा, हुण दस मैं नमाज पढ़ा, यां तेरे कनी वेखा, ये मैं है, तो मेरा त्यान तेरी तरफ उत जन्दा है, तो मैनु कावा पोल गया, इमसीते जाना ता मेरे यादी निरिया, क्योंके मेरे वास्ते सच्चा कावा तु ही है? What is the outer practice? The rites and rituals in which we are involved, the karmas which we do before we come to the master are the outer practices. But when we go within and we see all these things within ourselves, when we see the master within, then all these outer rites and rituals, all the outer practices, they do not have meaning for us and then we leave them. Ourselves, when Bulesha went to his master in Ayat Shah, before that he also used to do the outer practices, so he asked his master in Ayat Shah that I am in the habit of offering the prayers and I am in the habit of going to the mosque, what should I do? Should I continue doing these outer rites and rituals, the outer practices or should I concentrate on doing the meditation of the karma which you have given to me? Masters do not touch our outer practices, but they do tell us that you meditate on the naam which we have given to you and when you will go within after doing the meditation of the naam, then you will see that what is the best. If you find more interest, if you find more pleasure in doing the meditation of the naam, then you can decide what you want to do, whether you still want to do the outer practices, whether you still want to do the outer rites and rituals or you want to do the meditation of the shabad naam. So when, after doing the meditation, when Bulesha started enjoying his journeys with him, afterwards, once when he came to his master in Ayat Shah, master asked him that, tell me if you are still offering the naam, if you are still doing your prayers, are you still going to the mosque? He said that, what should I do? Should I do the naam, the outer prayers or should I look at you? Because when I do the meditation, you are so beautiful inside that I don't remember to offer the prayers, I don't even remember going to the mosque because you are so beautiful inside. So, masters do not tell us to stop doing the outer rites and rituals, but they do tell us that you do what we are telling you to do. And once you have done what we have asked you to do, then you will see that what you should be doing, whether you should be doing the outer rites and rituals or you should be doing the meditation of the naam. Bulesha says that burn the prayers and dirt is keeping the fast. The Bulesha has realized the real thing from within the whole world is forgotten and is wandering outside. kort bety tarhi piel та-e-e-e la-e be a bashing kiti qriya turo bih riya आदबोत सुख दिखलाया, क्या मेहम जाइना गाया। यह थे पोँच के, सच तए है के जिन्नाचे रसी अस्तूल, सुक्षम, कार्न, तिन्ने पड़दे लाके, पार ब्रेम देचे नहीं जान देगे, पार ब्रेम जाने तुक्रण सच्च के, सुक्षम, क्य तए है। उत्हे जाके पता लगदा है कि किस तरह गुरु अद्पत्ष शुक आत्मानु शान्ती दन्दा है। The reality is that unless we rise above the physical, astral and causal covers and reach the power Brahm, we do not know the reality of the Master, we do not know what the real peace and happiness is, and we do not even know what the power of the Master is. We get to know the power and the reality of the Master only after reaching the power Brahm, only after crossing these three planes and reaching the power Brahm, only after reaching there we come to know that what amazing happiness, what amazing grace the Master is giving to us and what power the Master is. When we are below the power Brahm, while during that time when we are not yet crossed over and got to power Brahm, when we are below the power Brahm, what happens? That sometimes when somebody says that the Master is good, then we have faith in Him. When someone says that Master is not good, then we lose faith in Him. If someone says that He is a deceiver, we believe in Him and we lose the faith. So sometimes the faith comes, sometimes it goes. Only that soul which has reached there is able to say that the happiness, the peace which my Master has given to me, I cannot express that, I cannot describe that in words. Because the condition of that soul becomes like that, the condition of a dumb who eats the sweet, but cannot describe the sweetness. He can only express his happiness through his gestures, but he cannot speak, so he cannot tell us that what the sweet is like. Guru Arjan Dev Ji Maharaj also says that with which mouth can I praise the Master, because Master is capable of doing everything, He is competent, He is omnipotent. He says that I don't even have that tongue through which I can praise my Master enough. गोरे अदबत सुख देख लाया, क्या महिमा जाए ना गाया, जग जीव अपागी सारे नर्दे ही जोही आरे ओथे पहुच के आत्मा दे अंदर फेर दुनिया दर्द पैदा हुंदा है, के जीव अप आगे है, जेडे थे अंदे नीगे. After reaching there within the soul, the pain for the world is created within such a soul, and the soul feels sorry and feel sympathy for the world. She says that they are the unfortunate ones because they don't go there. God Almighty has given us this human birth to go within it and do His devotion, but instead of going within ourselves and doing His true devotion, what do we do? We go outside, we take very long journeys, we go to different places of pilgrimages and do all the outer things. मैं खोद अपनी जिंदगी दे अंदर बहुत लमिया हिंदोस्तान यात्रा की तियां सिगियां कदे किसे तीरते, कदे किसे तीरते, लेकर ज़द बाबा विशन दासनू मिले, अनने दो शबदा पहेद देता, पहेदी नी देता सी, ओस महात्मा ने बढ़ी ही कथन तपश्या कराई सीगी, ओ तपश्या अगर कथन कराई, तादी ओ परमात्मा करपाल ने आके करपा की ती. In my life, I myself have traveled very long distances, sometime I went here, sometimes I went there, sometimes I went to this place of pilgrimage, sometimes to other places of pilgrimage, did this and did that. But when I met with Baba Vishan Das, he gave me the secret of the two words, not only he gave me the secret of the two words, but he made me do very strict meditation, very hard sacrifice, very hard meditation. it is only because of that, that he made me do the sacrifice, he made me do the very hard meditation, that when I met with my master, Master Kripal, I was able to do what he asked me to do. प्यारे वादस्दा हना है, के जदो मैं तो कोर तो पछे, Baba Vishan Das, अवराई शेक्राई सी, सब तो पहला, मेरा खाना बिलकुल कठा दता सीगा, और तो बाद, मैनू सब्जिया देन लग पे, सब्जिया भी कठा दतिया, आखर शबिया दा पानी देन लाग पे वी कठाथ गे फिर थोड़ा जाए की दिन दे लूंदे ली कठाथ गे और फिर मनु निमकाला पानी देन लागे सीगे Dear, once of one I have said that how when Baba Vishandas made me do the strict practices, the very hard meditation, he reduced my diet and afterwards he started giving me the vegetables which also were reduced and afterwards he would give me some clarified butter the ghee which was also reduced and then after that he started giving me just some salty water so it was all due to Baba Vishandas's grace it was his mercy as Master Baba Saman Singh used to say that when a potter is making a pot if he is hitting the pot from outside he has his another hand inside the pot to support it I have often said that the early practices of the Sant Mat are very difficult to do because the first two planes to cross the first two planes is very difficult it needs a lot of hard work and other than that the beauty which you get in the higher planes you don't get to see that beauty in the first two planes जग जग जीव अपागी सारे नर दे ही जोह ही हारे आत्मा दे अंदर दर्द पैदा हुंदा है, कहन दी कि ए जीव जेडे है, ए अप आगे है, ना कारबार छड़ना, ना पुतरतियां शड़निया, ना कुछ खर्चा करना है, ए जगा ओ पारबनेंद विचे क्यों नी पहुंच के, ए सुख और शांती प्राप्त कर दे, जाग जीव यपागी सारे, नार दे ही जों ही हाया, नार दे ही जों ही हाया, क्यों गुर से प्रीत ना कारते, क्यों जम के कंकर रहते, आसी दुनिया ना, दुनिया दे समाना ना, विशे बकारा ना, मान विडियाई ना, किन्ना प्यार कर दे हैं, आप कैनल लगे के गुरू दी प्रीत वारे ही यसी सुस्त हो जानने है, क्यों गुर से प्रीत ना कर दे, क्यों जम के कंकर रहने, आप कैनल लगे, ये गुरू ना प्यार नहीं कर देगे, कोई खर्चता नहीं हुंदा गा, कि इस वास्ते फिर की सजा मिल दी है, फिर जम के कंकर होते। प्यारे हो, शीशे नू जुरूरत नहीं, के मैंनू तुसी देखो, एस से तरह गुरू नू साधे प्यार दी जुरूरत नहीं हुंदेगी, ओता आप अपने गुरू दे प्यार वेच मस्त हुंदा है, अपने आपने खोई बैठा हुंदा है, लेकन जात्ता के कोई वी तक जिन्नी मूरूने आप देख गुरू ना प्यार कीता हुंदा हो नी मस्क नहीं करदागा, अपने अपने ओदे वच जजव न यंदा करदां गा, अपने आपने पूदा नहीं तक यह शन्थी, ओधन्यू नहीं करदागा, इल्का प्रापत मुरू प्रू रापत नहींod क्यों गोड़ा है। में किस से कहुं। आखर फिर एथे पहुंचिया आत्मा में अपने मन नो समय हों दे है आप ही दरढ़ हो के गुरू मत देउत्ते चल दे है लोकां दी चिंता शड़ दे है क्योंके चिंता लेके तो संसार वेच जाओं दे है चिंता ही है जेड़ी ओसा डेगे आखे परग्ड कर दे है के प्यारे हो अनसान दा जामा बड़ा कीम्ती है ए थ्वनु जड़ा टैम मिलिया है ए वार वार नी मिलना गा मारा सावन से केंदे उन्दे सी उच्चे पाग होन तो किसे ससंगी कर विचे जनम होगे ओदू उच्चे पाग होन तो साड़ा बचपने तो क्योंकि ससंगी कर जनम है तो पिड़े पिचा कि जड़े अंग है, वो दुखन लग जन्दे है, जड़े सादी सोचन शकती है, स्टांग शकती है, वो कम हो जन्दी है, जवानी देवेच पंच पंच छेशे कंटे, अठट कंटे भी इंसान, जड़े रीड दी है, सिद्धी रहके ब्यास कर सक्दा है. In the end, the souls who have reached there, they just explain to their own selves, because when nobody wants to listen to them, and when nobody wants to do what they want them to do, then what do they do? They just keep quiet, they just remain absorbed in their own selves, and with firm determination, they go on following the path, with firm determination, they go on doing their things, but still they have the worry, still they have the sympathy for the other people. It is only because of that sympathy and the worries for the other souls, that when they come in this world, they tell us that we should do the devotion of God. Master Sawant Singh used to say that if we had good karmas, only then we are born in the good families. If we are born in the Satsangi family, right from the very beginning, right from our childhood, our attention is towards the Master, we get the Naam, and we are able to do the devotion. Because you know that the work which we can do in our early life, in our young life, we cannot do that when we become old. When we become old, our body becomes old, and the thing which we can do very easily in our youth, we cannot do that in the old age. In the youth, we can meditate for five, six hours without any difficulty, but in the old age, we cannot do that because we lose our willpower, we lose that strength which we have in our adolescence or in our youth. So that is why Master Sawant Singh Ji used to say that if God Almighty showers His grace upon us and He brings us in the Satsangi family, we should take advantage of that opportunity and do the devotion. Tu ngur mat dridh kar pāi, ab chhođo taat parai, chal rai tu ng trikuti kaati, chad sun shakar ki baati. Chada sun shikhar ki baati. Chada sun shikhar ki baati. Chada pyaar na khehan deya ke tu chal, trikuti ng chhad ke, oppar brah mahasun chhad ke, pahavargupa da padda toad ke, andar chal. Now He lovingly says that you come, leave trikuti, go to the brahma, go to the, break the barrier of the bhavargupa, and you go in the beyond. Chal rai tu ng trikuti kaati, chad sun shikhar ki baati. Maha sun ki tođo taati, jaa paragufa ki haati. Phrir saat pursh kare paaya, tun bhi na jaye bhajaaya. Swamiji ji maharaj kande hai, aatma jdo, maha sun da padda utar lendi hai, pavargupa da padda utar lendi hai, phir, oppa sat pursh de, tez vich chali jan di hai, uthe es de man nun, bein jaisi vaj sunai dindi hai, jesda har sant ne uishara ki ta hai, ke uthe bein di vaj hai, mithi hai, sirili hai. Sirf evi santha ne ek bahaar le saajnaar saanu tushbih de ke samjaya hai, lekan odhi mehma, jaan osda tushbih de nu, bahaar hor koji chij hai ni. Swamiji maharaj very lovingly says that when the soul removes the cover of the maha sun and the cover of the bhamur gufa, she goes into the region of the sad purush and over there she hears the sound of veena. Veena is an instrument which sounds very similar to bagpipe. So he says that when the soul removes the cover of maha sun and bhamur gufa, she goes to the region of sad purush and over there she hears the melodious sound of that of veena. and when she goes there she does not want to leave that place. This sound also which all the masters have referred to and have mentioned in their writings is only to make us understand that how melodious, how sweet that sound is in the region of the sad purush. Phrir saat purush kar paaya, tun bina jaye bhajaaya, suni ya laakh ya gum ki pati yaa, saas suur karab yaa, saas suur karab yaa tha kiyaa. Vaisi, swami ji maharaj, jodho angrejaan da shashin si hindostan te, o dho sab nao bolan di ajaji si, ees vaasthi urna ne kalam bada khulla byaan ki ta, guru nanak dev ji da saan gurunya da jada javana si ga, o mughlaan da raj si ga, koi khol ke javaan ni bol sakda si ga, guru gransev di baani, mein humeysha sanowna ho na hai, ji de vich kishe samai di nindya ni, bryai ni, paramatma di meh maha gaii gai hai, kush samaj ke lokaan ni, hinduaan ni, mughla raja ni chok ke, panch che dhafaha, guru gransev ni kuchari de andre talb ki ta si ga, kye de andre bryai likhi hoi hai, hundus si roj, meh thuanu sa sang sanowna hai, ke santa di kishe santa ni bhi, kade ke hdi bryai ni kiti, samaj di nindya ni kiti ghi, agar santhi nindya karan ge, to sanu huttayega kaun, es vaste swami ji maharaj bade piyar na kende hai, atma sat pursh to agge kitte ghi, agam alakhdiyaan, vata sunnyaan, ki vata sunnyaan, ohdiyaan, tunha sunnyaan andre ja ki. When the British used to rule over India, everyone had the freedom of speech, so that is why the writings of swami ji maharaj are very elaborate, they are very clear and very straightforward. But in the time of the Sikh gurus, the Mughals used to rule over India and even though in the writings of Guru Granth Sahib, no one is criticized, no religion is condemned or criticized, but still, because of some people who did not like the teachings of Guru Granth Sahib, they had told the Mughal emperors and many times Guru Granth Sahib was summoned to the court and over there they had gone through it to find out if that holy book criticizes anyone, even though you know that many times I have commented upon Guru Granth Sahib and not even a word of anyone's criticism is found there. So here swami ji maharaj is very clearly saying that after going through the region of the sad purush, the soul goes to the alak and agam regions and over there she talks there of the alak and agam regions. What is the talk of the alak and agam region? The sounds, the melody which the soul hears going in those regions are the talks of the alak and agam regions which the soul is able to hear when she goes there. Swami ji maharaj says that over here there is one sun but in the court of the sad purush I have seen the radiance, I have seen the light of billions and trillions of the suns. सुनिय लाख्य गम की बतियां सससूर खरब यहां थकियां पिया परसे राधा स्वामी कुछ कहून पुर्श अनामी आत्मा जाके वोस परमात्मा देविची मिलगी है अगे कुछ कहनू कोई बात निरेंदी की जो सुख जोई शान्ती आत्मा नु मिलदी है वो बाहर उदा कुई नमूना दे नी सगदी वो थे पहुंचियां हुन्यां आत्मा ही अल्माइटी लूड़ और… …the happiness, the peace which the soul gets over there cannot be described outside only the souls who have reached there they experience it and only they talk about it पिया पर से राधा स्वामी कुछ कहूं ना पुर्श अनामी मेरी आरत सबसे न्यारी कोई समझेगी पिया प्यारी मैं वो कोई आरती देविच की कर दे है कि थाल हुंदा है वो दे अंदर दीवे रखे जन दे है जिस देवता इश्ट देगे असी खड़के उसनों फेर दे है सो कैन लगया वो दो चार्मेंट फेरी रख दिती पासे मेरी ए आरती नी मेरी आरती आत्मा दा परमात्मा देविच मिलना है मैं मिलगी है इस वास्ते कोई गुर्मुख प्यारी जेडी आत्मा है इथे पंची है वो इस आरती नू समझेगी कि असली आरती केडी है आत्मा दा प्रमात्मा मच मिल जाना रत जाना ही आरती है What do they do in the aarti? In the aarti they take a plate in which they burn some light and then they circle that around the deity whom they are worshipping or for whom they're performing this act of aarti. so the soul which has reached there says that my aarti is not like that which the people do in my aarti my soul has gone and has become one with Almighty Lord aarti means to go and mingle in God Almighty so here she says that my aarti is not that kind of aarti that you do it for some time and after that you get exhausted and you just stop it my aarti is such that my soul goes and mingles and becomes one with God Almighty Lord only after reaching your Bhagad Danna devotee Danna had said that O Gopal, O Lord your aarta or your aarti is such that he who devotes himself to you he does this aarti and you take care of all his works my aarti sab se nyaari koi samjhegi pia piaari swami ji maharaj ka indi hai mayh jothwa nun pey dhasya hai ee sirf santi eis dhigwahi pharan gaye jis tera guru nanak diwani hai kibir hai, dadu sahib hai ravidas hai jidhe parmgatini nun praapta hai ee ohi eis dhigwahi pharan gaye samaj ka loka nun pata niga ke parmatma saadhi anndar hai kis tera wasi anndar ja ke os parmatma nun milna hai os nun mil ke ki shanti yaundi hai ki praapta hunda hai swamiji maharaj says that the secret which i have given to you only the saints will bear its witness only the saints will testify it whether it is guru nanak, dadu sahib, kabir sahib or ravidas only they will bear the witness only they will testify only they know that how we have to go within and how we have to get to god almighty and we can see him only after going in the within what we have to get what we get when we go in the within only the saints will bear the testimony to what I am saying yehpe de ai thaha hab khana बिन संक न कोई जाना कर्मी जीव जागत के अंधे सब फसे काल के फंदे थोड़ा प्यारना केंदे है जिड़े कर्मकांडी लोग है और सिर्फ ओतो तक की रीतिरवाजी जानदे है और जिनने कर्मकांड कर दे है ओह, पानी देवेच मeralणी है सानु पता है पानी देवेच मeralणी पाके जनना मरजी ओसनु बलोलो душ देवीच जागी आएगे क्योंकर मक्षण जाद kennड बिनिकलेगा दुद्धे विच्व निकलेगा. के अंधे, सब फंसे काल के फंदे, उनसे नेक ना चाहिए, मत गूड़ छिपाए रहिए. स्वामी जी माराज केंदे के तुसी भई मुफद्धि उनना दी, ना चाहिए क्यों लो, उनन तुसी नाको, एजड़ा गूड मत है, एस नुशपा के रखो. गूड़ नानक ने भी क्या सिगा, के बेन गाहक गूड वेचिये, तो गूड से गूड जाए, गूड का गाहक ये मिले, तो गूड लाख वकाए. Swamiji Maharaj says that why do you make them displeased and why do you earn their displeasure unnecessarily if they don't want to listen to you? Guru Nanak Sawa had also said that if we try to sell our merchandise to a person who is not its customer, he does not know its worth and it goes useless. If we take our merchandise to a person who knows about it, who is the real customer, then he pays its worth and he appreciates it. I have seen that the people who do the rights and rituals, many of them come to me and they tell me, that since our fathers, our grandfather used to do this, that is why we are doing this. If our fathers and grandfather didn't have the awareness, if they didn't get the knowledge and if they did not know about this path, does that mean that we also should not get to this path, we also should keep doing what they were doing? I have often told you about my father, he was also doing a lot of autorites and legibles, every morning he would get up and he would have Jabji Sahib in one hand and he would read Jabji Sahib and on the other side he would go on calling names to the servants. I would often ask him, tell me what will God accept, will he accept your reading of Jabji Sahib or your calling names to your servants? I would often ask him, thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. जाखे सुपे गी ऑभ मजशोन वाली नी सी कि तो ओ रोज माला फेर आखरें ओ मजज यड़ी सी एक दन मैनू खेयल लगया, मैं पता निमाला जादे पेर ली इन पता निमाला जादे पेर ली लाइव पुट्थी पेर लाइ तो एक अर्म कार दे आदा हाल कि वोण मैं वोस्यतरा कर दा मैं गुरू को ले नाजा दा अे अच्छोप वैख्ट ए पञ्चाबुत अजया है अपजाब धिली इन सेवपरिशिए भार्मन सेगवावण अजो ए मारभयवा50 ऐल तो भारक टोली में माईा भार्मन्में तो अग्दीश धर्व माल, है गार्मनु क को रित्लफ लक्त्त प्त्त जए जए पोन उमुझा है नहीं उारे भी झाली है कि भी जदिटीजड का था से था था कर्शा कर्येर शारे भी जा थासे था कर्यें जाल से था था 2 प्या थालीं अज़ने का था था मनें छाली निए खेल भी मैय थे रिता that maybe I have moved the rosary too much that the buffalo is not delivering the baby. So such is the condition of the people who do the outer rites and rituals and who believe in this kind of superstitions. The santa but the kee, santa but kama hi karna sumeran me tan man dey na. Swamiji Maharajкіandeya, santa shabda vyasidera hai, e sabtu uthun hai, tan man dey na. सद्गुरुदा दित्ता हुया सिम्रन करना है, मुटि दे तन्ने सादन है, सिम्रन, भजन, तियान. Swamiji Maharaj says that the practice of the Surat Shabd Yoga is the best of all and you should do the reputation of the Simran, you should do the meditation of the Simran given to you by your master wholeheartedly with all your body and mind. There are only three means through which you can achieve the liberation, Simran, भजन, दियान. Shabd कमाई करना, सुमेरन में तन्मन देना, गुर्दर्शन बहुत निर्खना, तुने अन्हादनेत पर्खना, सात संग की चाहत रखना, जब डॉल बने तब करना. Now lovingly he says that lovingly you should look at the master, you should have its darshan just like the moon bird looks at the moon and also you should have the desire to attend the satsang whenever you get an opportunity you should attend the satsang and also you should have the desire to attend the satsang you know that if you will have the desire if you will crave for attending the satsang whenever we will get the opportunity we will definitely fulfill that desire Kibir Sahib says Kibir Sahib says that do not give up the company of the saint when you see him coming as soon as you see him you become pure and holy and when you spend time in his company you do the meditation of Naha Swamiji Maharaj says that whenever you get the opportunity the satsang Swamiji Maharaj says that you should not turn your back towards the satsang whenever you get an opportunity you should do the satsang saat satsang saat sang Satsang can बने तब करन उपदेश किया यह तीका राधास्वामी नाम में सीखा मैं थ्वानु सब गरंथां दासार तस दिता है के मैं शब्द नाम दी कुमाईदा होका दिता है सब्द नाम शब्द दी कुमाईदा है अपने जीवन नू सफल बनोना चाहिदा है I have told you the essence of all the holy scriptures. I have done the meditation of the Shabbat Naam and we all should do the meditation of the Shabbat Naam. अरसलने अनौंसमेंट कर दिता है Sanji will be coming to the big tent tomorrow to bless the food and give worship at 12.30 that's earlier than usual. This is for tomorrow only. People should come earlier and be seated accordingly. After blessing the food you will then give a brief talk to the students, parents, staff and alumni of the Sant Bani school. While everyone in the big tent will be able to hear him and have the darshan, there will be a special section near the dais for school people. All the other dear ones are requested to sit on the mats as usual. After the school address, Sanji will walk through the tent as he does every day. And the school community, although there are many initiates involved in it or as part of it, does include a great many people who are not initiated and yet who have been drawn into the Master's protection via the Sant Bani school. Many of them will be here only for this occasion. And they will be our guests. So please, and Sanji is very happy to do this. So that will be at 12.30 rather than the usual time. And please be here on time for that. Also, you know that initiation will be given on Thursday. I will announce tomorrow night of any specifics about the schedule, etc. and changes, etc. But anyone applying for initiation who has not yet talked with a representative should come to the Bridge to Master's House at 9.30 tomorrow morning. And tomorrow will be the last chance to have your application accepted. So please, if you want to be initiated, if you have given, if anyone has given their application, turned it in at the Bridge, you should come and get it and give it to a representative to go over with you tomorrow morning. Otherwise, it will not be enough. So please, if you want initiation, please be there at 9.30 tomorrow morning. And we will deal with that. Mañana el maestro vendrá aquí a las 12 y media. Va a venir más temprano para bendecir el alimento. Debemos estar todos sentados antes, obviamente, de las 12 y media. Él después vendrá aquí cerca de la tarima. Va a hablar con las personas del colegio de San Pani. Muchos de ellos son iniciados, pero hay muchísimas personas que no lo son. Ellos serán nuestros huéspedes el día de mañana y será la única oportunidad que ellos tendrán para venir a ver al maestro. De manera que se les pide a todos que por favor estén aquí sentados al mediodía a las 12 y media. Esto será únicamente el día de mañana. El maestro, después de hablar con las personas del colegio, con los estudiantes y los padres, caminará por la carpa y nos dará su darchen como lo hace todos los días. Otro anuncio muy importante es que la iniciación se va a llevar a cabo el jueves. De manera que todas las personas quienes estén interesados en recibir la iniciación, mañana es el último día que tendrán la oportunidad de hablar con el doctor Molina para ver si son aceptados para la iniciación. Muchas gracias. Muchas gracias. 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 Gracias.